हेलो नमस्कार दोस्तों आज का हमारा टोपिक है विंडो 11 में डियागनेश्टिक डाटा को पुन रूफ से चेंज नहीं कर सकते हैं कुछ सेटिंग और जनाइजेशन जारा मैनेज किया हुआ है इस तरह कि आपके केस में भी आता है तो इसको कैसे फिक्स करते हैं वो देखें यहाँ पे आपको टैप कर देना है सर्विसेज सर्विसेज टैप करते हैं यहाँ पे आपको दिख जाएगा सर्विसेज इसके उपर आपको किलिक कर देना है किलिक करते हैं इस तरह से विंडो ऑपन हो जाएगा अब आपको क्या करना है इसको डबल किलिक करना है इस तरह स विंडो ओपन हो जाएगा अब माली जै यदि आपके case में यह service stop होगा यहाँ पे start लिखा हुआ आता है तो आपको क्या करना है यहाँ पे start पे click करको इस service को आउन कर देना है और यहाँ आपके case में आपके case में अपके case में मैनुवल सेलेक्ट है तो आपको क्या करना है यहाँ पे अपको apply पे click कर देना है इसके बाद आपको क्या करना है इस window को यहाँ से close कर देना है अब आप चेक कर लिजेगा आपका problem solve हो जाएगा और प्लीज गाईज चैनल को subscribe करे like करे share करे thank you